सुरक्षा बल की पंजग्राई पोस्ट में ड्यूटी पर तैनात कांस्टेबल ने रात को ड्रोन की आवाज़ सुनी और उसको फायर से एंगेज करा तथा सीमा सुरक्षा बल की पूरी पार्टियाँ एरिया में फैल गईं ताकि सघन सर्च अभियान चलाया जा सके। ये ड्रोन की फिर दोबारा एक बज के बत्तीस मिनट पर आवाज़ आई तो बटालियन हेडक्वार्टर से भी कमांडेंट भट्टी के नेतृत्व में भारी संख्या में कर्मी मौके पर पहुँच गए और रात भर एरिया को अपने अंडर कवर रखा। सुबह जब छानबीन करी गई तो दो वार लाइक स्टोर मिले जिसमें टिफ़न और पिस्टल क्लियर नज़र आ रहे हैं। एक टिफ़न तो ऐसा लग रहा है ज़मीन के अंदर, चूँकि ऊपर ड्रोन से गिरा है, आधा अंदर ज़मीन के अंदर गड़ गया है, जबकि दूसरा सामने ही आपके देख सकते हैं, टिफ़न और पिस्टल उसमें क्लियर विजिबल है। सीमा सुरक्षा बल के बहादुर जवानों ने अपनी कर्तव्य का निर्वाह करते हुए नशे के व्यापारी जो पाकिस्तान द्वारा समर्थक हैं, उनके नापाक इरादों को निष्फल कर दिया है। सीमा सुरक्षा बल अपने कर्तव्य को पूरा करने के लिए, देश की सुरक्षा के लिए दृढ़ प्रतिज्ञा और अपनी प्राण की बाजी लगा करके भी देश की सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। जय हिंद। ये फॉग के मौसम में हमारी ड्यूटी कई गुना कठिन हो जाती है, पर सीमा सुरक्षा बल का जो बहादुर कर्तव्यनिष्ठ जवान है, वो पूरी सजगता के साथ अपने इलाके को लगातार घूमता रहता है। छः घंटे की ड्यूटी आवर्स रहते हैं तो उस छः घंटे में लगातार वो अपने एरिया को क्रिस क्रॉस करते रहते हैं। एक क्षण के लिए भी वो नीचे नहीं बैठते हैं, जिससे कि पूरा एरिया 200 से 300 मीटर जो उनका एरिया रहता है वो पूरा कवर रहता है। इस हथियारों को अभी बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड बुलाए गए हैं, तो बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड आने के बाद पता लगेगा कि इसमें क्या सामान है। पर ऐसा बताया गया है कि पहला पहले इसी तरह का सामान अटारी में रिकवर हुआ था, उसमें कोई 2.7 केजी आरडीएक्स था और टिफ़न बॉम्ब था। तो मोस्ट प्रोबेबली लगता है कि ये भी इसी तरह का है। वेपन आप देख रहे हैं, पिस्टल तो क्लियर कट है और बम डिस्पोजल जब इसकी पूरी खोलेगा तब पता लगेगा कि एग्जैक्ट इसमें क्या है। इलाके में अभी दो दिन पहले भी चन्ना बीओपी में दो बार ड्रोन का मूवमेंट सुना गया था और उन दोनों ड्रोनों को हमारे बहादुर जवानों ने, सजग जवानों ने फायर से एंगेज करा था और उनको फोर्स कर दिया था कि वो वापस पाकिस्तान में तुरंत प्रभाव से चले जाएं। पाक अपनी साजिशों में लगा हुआ है और हम उसके साथ भी इस मुद्दे को बहुत मजबूती के साथ उठा रहे हैं और पूरे इलाके को और सभी सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ लगातार पूरी ताकत से डोमिनेट कर रहे हैं।